पुस्तक का नाम समग्र स्वास्थ्य संवर्धन कैसे? परम पूज्य गुरुदेव पंडित श्री राम शर्मा आचार्य द्वारा लिखित पुस्तक का हम स्वाध्याय कर रहे हैं, ऑडियो वन। स्वास्थ्य क्या है? अच्छा स्वास्थ्य और अच्छी समझ के दो वर्तमान वरदान है। राम शर्मा आचार्य द्वारा लिखित पुस्तक का हम स्वाध्याय कर रहे हैं, ऑडियो वन। स्वास्थ्य क्या है? अच्छा स्वास्थ्य और अच्छी समझ के दो वर्तमान वरदान है। संसार के सारे कार्य स्वास्थ्य पर निर्भर है। जिस काम के करने में किसी प्रकार की तकलीफ़ न काम करने के प्रति उत्साह बना रहे और मन प्रसन्न रहे और मुख पर आशा की झलक हो, यही शरीर के स्वाभाविक स्वास्थ्य की पहचान है। स्वाभाविक दशा में बिना किसी प्रकार की कठिनाई के सांस ले सके, आँख की ज्योति और श्रवण शक्ति ठीक हो, फे और श्रवण शक्ति ठीक हो, फेफड़े ठीक ठीक ऑक्सीजन को लेकर कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हो, आदमी के सभी निकास के मार्ग त्वचा, गुदा, फेफड़े ठीक अपने कार्य को करते हो, वह व्यक्ति पूर्णतः स्वस्थ है। हम सभी लोग जानते हैं कि ऐसा आदमी ही बीमार पड़ता है जिसका जीवन नियमित नहीं है और प्रकृति के साथ पूरा पूरा सहयोग नहीं कर रहा है। हमारा सदा सहायक सेवक शरीर है। ये 24 घंटे सोते जागते हमारे लिए काम करता है। वफा प्रत्येक विचारशील का कर्तव्य है। केवल स्वस्थ व्यक्ति ही धनोपार्जन, सामाजिक, नैतिक, व्यक्तिगत सब कर्तव्यों का पालन कर सकता है। जिसका स्वास्थ्य अच्छा है, उसमें प्राण शक्ति अधिक होती है, जिसके कारण सुख, शांति और अक्षय भंडार उसे प्राप्त जिसके कारण सुख, शांति और अक्षय भंडार उसे प्राप्त होता है। स्वास्थ्य लाभ के लिए स्वास्थ्य के नियमों का पालन करना आवश्यक होता है। आदतों और दिनचर्या का स्वास्थ्य से घनिष्ठ संबंध है। स्वास्थ्य गमा बैठने में कोई समझदारी नहीं। स्वस्थ रहने पर ही कोई अपना और दूसरे का भला कर सकता है। जिसे दुर्बलता और रुग्णता घेरे हुए होगी, वह निर्वाह के योग्य भी उत्पादन न कर सकेगा, दूसरों पर आश्रित रहेगा। परावलंबन एक प्रकार से अपने अपमानजनक स्थिति है। भारभूत होकर जीने वाले न कहीं सम्मान पाते हैं और न किसी की सहायता कर सकने में समर्थ होते हैं। जिससे अपना बोझ ही सही प्रकार से उठ नहीं पाता, वह दूसरे के लिए किस प्रकार कितना उपयोगी हो सकता है। मनुष्य जन्म अगणित विशेषताओं और विभूतियों से भरा पूरा है। किसी को भी यह छूट है कि उतना ऊँचा उठे जितना कि अब तक कोई महामानव उत्कर्ष कर चुका है।
पर यह संभव तभी है कि शरीर और मन और मन पूर्णतया स्वस्थ हों। जो जितने के लिए जितना उपयोगी और सहायक सिद्ध होता है, उसे उसी अनुपात में सम्मान और सहयोग मिलता है। अपने और दूसरों के अभ्युदय में योगदान करना उसी से बन पड़ता है और स्वस्थ की स्थिति बनाए रहता है। अपंग अविकसित तो असहाय, दीन दरिद्र दिखते ही हैं, पर इस पंक्ति में वे लोग भी सम्मिलित होते हैं जो दुर्बलता या रुग्णता से ग्रसित हैं। इसलिए अनेक दुखद दुर्भाग्यों और अभिशापों में प्रथम अस्वस्थ दुर्भाग्यों और अभिशापों में प्रथम अस्वस्थता को ही माना गया है। प्रयत्न यह होना चाहिए कि वैसी स्थिति न उत्पन्न होने पाए। यदि किसी कारण इस चपेट में आना पड़े तो वह दुर्दिन अधिक समय ठहरने न पाए, जितना कि स्वस्थ तरह जिया जा सके। कुछ अपवादों को छोड़कर अस्वस्थता अपना निज का उपार्जन है, भले ही वह अनजाने में भ्रमवश या दूसरों की देखा देखी न्योत बुलाया गया है। सृष्टि के सभी प्राणी जीवन पर भर निरोग रहते हैं, मरण काल आने पर जाना तो सभी को पड़ता है, यह नियति की व्यवस्था है, इसमें किसी का चारा नहीं है, पर निरोग रहना हर जीवधारी का जन्म सिद्ध अधिकार है। जिन प्राणियों को किसी के बंधनों में बंधे रहने की बंधनों में बंधे रहने की व्यवस्था नहीं होती, वे सभी जन्म से लेकर मरण पर्यंत निरोग रहते हैं। स्वच्छंद जीवन जीने वाले पशु पक्षियों में कभी किसी को बीमार नहीं पाया जाता। कोई दुर्घटना ग्रसित हो जाए तो बात दूसरी है, मनुष्य की बीमार बनाती हैं। जीव का चटोरेपन अतिशय मात्रा में अखाद्य खाने के लिए बाधित करता रहता है। जो जितना भार उठा नहीं सकता उतना लादने पर किसी का भी कचूमर निकल जा सकता है। पेट पर अपच भी इसी कारण चढ़ जाता है, बिना पचा सड़ता है और सड़न को रक्त प्रवाह में मिल जाने से जहां भी अवसर मिलता है रोग का लक्षण उभर पड़ता है। कामुकता की कुटैब जीवनी शक्ति को बुरी तरह क्षरण करती है और मस्तिष्क की तीक्ष्णता तीक्ष्णता हरण कर लेती है। और स्वच्छता, पूरी नींद न लेना, कड़े परिश्रम से जी चुराना।
नशेबाजी जैसी कुटुम्बे भी, कुटेवे भी स्वास्थ्य को जर्जर बनाने का निमित्त कारण बनती है। खुली हवा और का निमित्त कारण बनती है। खुली हवा और रोशनी से बचना, घुटन भरे वातावरण में रहना भी रुग्णता का एक बड़ा कारण है। भय या आक्रोश जैसे उतार चढ़ाव भरे ज्वार भाटे भी मनोविकार बनते हैं और व्यक्ति को सनकी, कमज़ोर एवं बीमार जीने वाले प्राय स्वास्थ्य ही, स्वस्थ ही रहते हैं और लंबी ज़िंदगी जीते हैं। अपने ऊपर औचित्य का अंकुश लगाए रह जाएँ तो दुर्बल पड़ने या बीमार रहने का अवसर ही न आए। उच्च श्रृंखलता सर्वत्र अराजकता स्तर की अव्यवस्था को जन्म दे। इस कुमार्ग पर चलने वाले को रोगग्रस्त बनते या रहते देखे गए हैं। इस अनाचार का परित्याग कर देने पर कोई भी अपने खोए स्वास्थ्य को पुनः प्राप्त कर सकता है। प्रकृति उद्दंडता का दंड भी कर सकता है। प्रकृति उद्दंडता का दंड भी हाथों हाथ देने में निष्पक्ष न्यायाधीश की तरह व्यवहार करती है, किंतु साथ ही इतनी दयालु भी है कि गलती मान लेने, आदत सुधार लेने और रास्ता बदल लेने पर भी क्षमा भी कर देती है। कितने ही स्व आदतें सुधार लेने के उपरांत पुनः स्वस्थ और समर्थ बनते देखे गए हैं। वह रास्ता सभी के लिए खुला है। दंड के प्रतिफल की उपेक्षा करने वाले भी बहुधा कुमार्ग पर चलने और कुकर्म करने पर उतारू होते हैं। यदि यह समय रहते समय रहते समझा जा सके कि अस्वस्थता अपने लिए, अपने साथियों के लिए कितनी कष्टकर होती है, तो संभव है लोग आग में हाथ डालकर उस महत्वपूर्ण अंग को गंवा बैठने जैसी भूल न करें। दुर्बल शरीर इतना परिश्रम पुरुषार्थ भी पुरुषार्थ भी नहीं कर सकता कि निर्वाह की आवश्यकताओं को अपने बलबूते पूरा कर सके। बीमारों का कष्ट चाबुक से पीटने या हथौड़े से कूटने के समान कष्ट कर होता है। परिचर्या में जिन आदमियों को लगाना, लगना पड़ता है, उनका समय नष्ट होता है। कम महँगा नहीं पड़ता। घर में पूर्व संचय न होने पर कर्ज लेने से लेकर कपड़े बेचने तक की नौबत आ जाती है। कितनों को ही खर्चीला उपचार न जुटा पाने पर अकाल मृत्यु का ग्रास बनना पड़ता है। सहानुभूति का शिष्टाचार तो स्वजन संबंधी निभाते ही हैं। मन में उन्हें भी रोगी भारभूत लगता है और उनसे अच्छा न हो सके तो बुरा हो जाने की कामना मन ही मन करने लगते हैं। स्वयं को भी ऐसे जीवन में कोई रस नहीं रह जाता, ज्यों त्यों करके ही मौत के दिन पूरे करने पड़ते हैं।
प्रगति की बात तो सोचते भी नहीं बनती। जब जीवित लाश की तरह ज़िंदगी ढोई जा रही हो तो फिर अभ्युदय की योजना किस बलबूते बने? उज्जवल भविष्य के सपने किस आधार पर देखे जाएँ? यह सब दुखद संभावनाएँ मात्र एक ही जाएँ। यह सब दुखद संभावनाएँ मात्र एक ही कारण के से अवरोध बनकर खड़ी होती है कि शरीर के साथ मन भी अस्वस्थ रहने लगता है। दोनों एक साथ जुड़े जो हैं, मन को ग्यारहवीं इंद्रिय कहा गया है। जिस प्रकार अनुभव करती हैं, उसी प्रकार शारीरिक अस्वस्थता की स्थिति में मन भी अस्वस्थ, अस्त व्यस्त एवं विकृत होने लगता है। बीमारों में प्रायः चिड़चिड़ापन देखा जाता है। वे आक्रमण करने की स्थिति में तो होते नहीं, उन अपना क्रोध में तो होते नहीं, उन अपना क्रोध, आवेश, खिन्न, उद्विग्न रहकर ही व्यक्त करते हैं। शरीर और मन के सहयोग से ही हमारे समस्त क्रियाकलाप सही रूप से चल सकने की स्थिति में रहते हैं। शरीर गड़बड़ाता है तो मन को भी अपनी गड़बड़ाने लगता है। फलतः रोगी व्यक्ति किसी प्रकार शांत रहने और रहने देने की स्थिति में भी नहीं रहता। दूसरों के सत्परामर्श न उसे सुहाते हैं और न अपना मानसिक स्तर इस योग्य रहता है कि किसी को कोई उपयुक्त एवं व्यवहारिक परामर्श व्यवहारिक परामर्श दे सके। यह दोहरी हानि है। शरीरगत आसक्तता, रुग्णता, बेचैनी तो स्वयं ही सहन करनी पड़ती है, पर मानसिक अस्त व्यस्तता का नया दौर चल पड़ने पर एक नया उपद्रव सामने आता है और स्थिति जाती है। मनुष्य शारीरिक और मानसिक रूप से रोगी रहने लगता है। इसके कारण उन्हें दोहरा बचाव, दबाव सहना पड़ता है। सही चिंतन के अभाव में इर्द गिर्द के व्यक्ति और वातावरण पर ही सारे दोष थोपने का प्रभाव चलता है। अपनी गलतियाँ थोपने का प्रभाव चलता है। अपनी गलतियाँ समझने और सुधारने का तो मानस ही नहीं रहता। फलतः अपने को खिन्नता और दूसरे को निराशा का सामना करना पड़ता है। रुग्णता के कष्ट में इस अतिरिक्त भार त्रास और भी अधिक की हैरानी बढ़ जाती है, सो अलग। पीड़ित स्थिति में कुछ महत्वपूर्ण कार्य एवं उपार्जन तो बन नहीं पड़ता, साथ ही चिकित्सा, पथ आदि का अतिरिक्त व्यय भार और बढ़ जाने पर सामान्य स्तर के लोगों के सामने आर्थिक कठिनाई भी जमा पूंजी चुक जाने पर चिकित्सा के आंतरिक पारिवारिक निर्वाह में भी अड़चन खड़ी हो जाती है। इससे न केवल रोगी वरन उसका परिवार परिकर भी एक नई विपत्ति में फंस जाता है। सहानुभूति भी एक नई विपत्ति में फंस जाता है। सहानुभूति दिखाने वाले, पूछताछ करने वाले आते हैं तो उनका अतिथि सत्कार भी करना पड़ता है। इस महँगाई के दिनों में वह कम, वह भी कम वज़न नहीं डालता। बीमारी से छुटकारा पाने के बाद भी इतनी सी है कि परिश्रम पूर्वक उपार्जन करके पहले की तरह फिर अपना साधारण क्रम चलाया जा सके और बीमारी के दिन, दिनों में हुई आर्थिक क्षति एवं अस्त व्यस्तता के कारण उत्पन्न हुई गड़बड़ियों की क्षतिपूर्ति की जा सके। सामाजिक या राष्ट्रीय दृष्टि से हर रोगी समुदाय को क्षति पहुँचाने वाला अपराधी है। भले ही उसे दंड देने का कोई प्रावधान न हो, भले ही निर्दोष, दया, सहानुभूति या सेवा का पात्र समझा जाता हो, कारण कि रुग्णता प्रकारांतर से समूचे समाज पर अनावश्यक भार डालती है। चिकित्सकों का प्रशिक्षण, अस्पताल का भारी भरकम ढांचा, औषधियों की शोध, उनका निर्माण, वितरण, यह सब मिलाकर इतना बोझिल होता है कि उसमें ढेरों धन शक्ति और जन जनशक्ति खपती है। यदि इससे सरकार जुटाती है तो भी उसे, उसका संतुलन जनता पर टैक्स लगाकर ही पूरा करना पड़ता है। यह राशि यदि बच सकी होती तो शिक्षा संवर्धन, उद्योगों के संवर्धन जैसे उपयोगी कामों में लगती और प्रगति में सहायक होती। उन सब में कटौती करके ही रोगियों के लिए उपचार का साधन जुटाए जाते हैं। यदि कोई व्यक्ति निजी साधनों से चिकित्सा करता है तो भी चिकित्सकों के प्रशिक्षण और औषधि निर्माण का जो ढांचा खड़ा किया गया है, उसे प्रकारांतर से ही जा सकता है, है। यह प्रत्यक्ष न सही परोक्ष रूप से राष्ट्रीय हित में हुई कटौती ही समझी जा सकती है। काम में उत्पादन में कमी पड़ना जहाँ व्यक्ति की निजी हानि है वहाँ उसके कारण राष्ट्र की समृद्धि एवं प्रगति को हानि पहुँचती वहाँ उसके कारण राष्ट्र की समृद्धि एवं प्रगति को हानि पहुँचती है। रोगी की छूत दूसरों को भी लगती है। इसके, उसके श्वास में मल मूत्र में जो आंतरिक गंदगी विषाक्तता रहती है, वह घूम फिर कर अन्य अनेकों लोगों को प्रत्यक्ष या परोक्ष के साथ गीला भी जलता है।
जो लोग अपने स्वास्थ्य को साज संभाल कर रखे हुए थे, वे इस रोग प्रदूषण में कहीं न कहीं प्रभावित हो सकते हैं। इसे जन साधारण को क्षति ही मानना पड़ेगा, भले ही वह साधारण जैसी दिख, वह साधारण जैसी दिख पड़ती क्यों न हो। समर्थ स्वास्थ्य व्यक्तियों के आधार पर समस्त राष्ट्र समर्थ बनता है और प्रगति करता है। वहीं रोगियों की संख्या बढ़ने से अवनति का, अवगति का प्रवाह चल पड़ता है। जो शक्ति दीवार उठाने में लगाने में लगनी चाहिए, वह खाई पटने में खप जाती है। इस घाटे से देश का हर नागरिक न्यूनाधिक मात्रा में प्रभावित ही होता है। इसलिए वैयक्तिक रुग्णता भी सामाजिक क्षति के रूप में फलित होती है। सामुदायिक जितनी उपेक्षा और समर्थता प्रकट करता है, उसके असहयोग से समस्त समाज को प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से हानि ही हानि उठानी पड़ती है। ऐसी दशा में यदि उसे अपराधी स्तर का माना जाए तो उसमें कुछ भी अनुचित न होगा। राजदंड भले ही न मिले तो भी प्रकृति उसे उस उस भूल दंड देने में कोई कोरा कसर नहीं रखती। रुग्णता आखिर कोई देवी विपत्ति या आकस्मिक दुर्घटना तो है ही नहीं। उन्हें मनुष्य की प्रकृति मर्यादाओं का उल्लंघन करके स्वयं ही न्योत बुलाया है। ऐसे स्वयं ही न्योत बुलाया है। ऐसी दशा में कोई रोगी अपने को निर्दोष नहीं कह सकता, भले ही उसे अपनी भूल के बदले में साथी सहयोगियों की सेवा सहानुभूति मिलती रहे, पर इतने भर से उसकी निर्दोषता सिद्ध नहीं हो। हानियों पर यदि गंभीरता पूर्वक विचार किया जा सके तो सहज ही समझा जा सकता है कि इस विपत्ति से बचना बचाना ही उपयुक्त प्रतीत होता है। इस प्रयोजन की पूर्ति के लिए जिस विहार आहार के संयम को अपनाने भर से काम चल सकना किसी भी बुद्धिमान के लिए भार न प्रतीत होगा। संयमित जीवन में हर दृष्टि से लाभ ही लाभ है। हानि केवल इतनी है कि उच्छृंखलता और व्यवस्था चटोरेपन की ललक जैसी अवांछनीयताओं पर अंकुश लगाने का साहस करना पड़ता है। वांछनीयताओं पर अंकुश लगाने का साहस करना पड़ता है। रोगों से लड़ने में जितनी शक्ति खर्च होती है, यदि संयम बरतने, जीवनचर्या में सुव्यवस्था का समावेश करने में लगाया जा सके तो इतने भर से समग्र स्वास्थ्य रक्षा की गारंटी मिल सकती है।